हाय एवरीवन, मैं आज आप सभी के साथ में बात करूंगा डस्ट से जिन लोगों को एलर्जी है, जिसके लिए आप सिट्रिजिन, एलेग्रा या बहुत सारी एलोपैथिक दवाइयाँ, आयुर्वेदिक दवाइयाँ या होम रेमेडीज़ कर चुके हैं, लेकिन आपको कोई रिलीफ नहीं मिल रहा है, उसके बाद अगर आपने ये वीडियो देख रहे हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब कोई भी मेडिसिन काम नहीं कर रही होती है, चाहे वो होम्योपैथी की हो, एलोपैथी की हो, आयुर्वेदिक हो या होम रेमेडी हो, कोई भी प्रकार की जब मेडिसिन काम नहीं कर रही होती है, लेकिन आपको डस्ट से एलर्जी है, पॉलन से एलर्जी है, लेकिन आपको किसी भी प्रकार के ट्रीटमेंट से रिलीफ नहीं है, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, समझिएगा। आप अपने लंग्स में जो जमा हुआ बलगम है, जो गले के अंदर जमा हुआ बलगम है, उसे बहुत आसानी से और केवल एक मेडिसिन की मदद से बाहर निकाल सकते हैं, उसे ठीक कर सकते हैं, लंग्स को बहुत आसान तरीके से साफ कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और समझिएगा। हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। कई लोग इस वीडियो का इंतजार कर रहे हैं, कई लोगों को ये समस्या है और ये वीडियो ज़रूर आपको शेयर करना चाहिए। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर लोकेंद्र है और मैं आज आप सभी के साथ में बात करूंगा जिन भी लोगों को डस्ट से एलर्जी है, पॉलन से एलर्जी है, ऐसे लोगों जिनको गले में बहुत ज़्यादा बलगम चिपका हुआ है, जिनको बहुत ज़्यादा छाती में बलगम चिपका हुआ है, जो बलगम को बाहर निकालना चाहते हैं, गले में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, गले में बहुत ज़्यादा उनको पेन और बहुत ज़्यादा इरिटेशन होता है, बहुत ज़्यादा उनको बार-बार गले के अंदर बलगम गिरता रहता है, बहुत ज़्यादा उनको आँखों से पानी आता है, छींकें आती हैं, आंखें लाल हो जाती हैं और ऐसे मरीज़ जिनको सिट्रिजिन टैबलेट खाने से रिलीफ मिल जाता है लेकिन उनकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है, उनके लिए ये रामबाण मेडिसिन है और बहुत उपयोगी मेडिसिन आप सभी के साथ में मैं शेयर कर रहा हूं। तो सबसे पहले लक्षणों की बात करें, ऐसे लोग जिनको डस्ट में जाने से या डस्ट के कांटेक्ट में थोड़ा सा जाने से उनको छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, उनको बहुत ज़्यादा सूखी खांसी उठना स्टार्ट हो जाती है, उनके छींकों के साथ में नाक से पानी आना, आंखों से पानी आना, आंखें लाल हो जाना और बहुत ज़्यादा तेज़ खुजली होना, ऐसे अगर लक्षण हैं, इसके साथ में बहुत सारे ऐसे रेस्पिरेटरी रिलेटेड लक्षण होते हैं, ऐसी स्थिति में भी ये दवा बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। ऐसे कई सारे मरीज होते हैं जिनको परागकण या फूलों के आसपास जाने से या के संपर्क में रहने से उनको छींक आना स्टार्ट हो जाती हैं, नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है। ऐसे कई मरीज होते हैं जिनको सफोकेशन होने लगता है, यानी कि सांस लेने में भी उनको कई बार कठिनाई होती है, उनको लगता है कि मैं सांस ले भी पाऊंगा या नहीं ले पाऊंगा, बहुत ज़्यादा उनको ऑक्सीजन की कमी हो रही है, बहुत ज़्यादा हड़बड़ाहट उस मरीज को होना स्टार्ट हो जाता है। इसके साथ में बहुत ही ज़्यादा ऐसी फीलिंग होती है मरीज को कि मेरे लंग्स के अंदर बहुत ज़्यादा बलगम इकट्ठा है, बहुत ज़्यादा बलगम जमा हुआ है। कई ऐसे मरीज होते हैं जब बलगम बाहर निकालते हैं तो उनका बलगम गले के अंदर चिपक जाता है, गले से बाहर नहीं निकल पाता है। ऐसी स्थिति में भी ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। इसके साथ में कई मरीज ऐसे होते हैं जिनको क्रॉनिक कंडीशन है या उनको बहुत लंबे समय से किसी बीमारी की वजह से प्रॉब्लम है, कई दवाइयां उन्होंने कई कई सारे टेस्ट करा लिए लेकिन उनको कोई रिलीफ नहीं मिला है, तो इस मेडिसिन का एक बार ज़रूर उपयोग करें। तो मैं बात कर रहा हूं justicia adhatoda के बारे में। justicia adhatoda बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से बलगम में और रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित जितनी भी समस्याएं होती हैं उसमें बहुत अच्छा वर्क करती है। मैं बात कर रहा हूं एक ऐसी मेडिसिन के बारे में जो शायद ही आपने अभी तक उपयोग की होगी, और अगर आपने ये एक बार उपयोग कर लिया तो आपकी समस्या लंबे समय से हो या चाहे वो हाल फिलहाल की समस्या हो, किसी भी प्रकार की समस्या हो, उसे आप इस मेडिसिन की मदद से मरीज को आराम दे सकते हैं, मरीज की समस्या को ठीक कर सकते हैं। मरीज को बहुत ज़्यादा एलर्जी होती है, नाक से बहुत ज़्यादा पानी, आँखों से पानी आना, छींक आना, सूखी खांसी होना, बहुत लंबे समय से उनको छाती में सफोकेशन लगता है, उनको लगता है कि छाती में बहुत ज़्यादा बलगम जमा हुआ है, अस्थमा की कंडीशन है, वीजिंग साउंड्स मरीज को सुनाई दे रहे हैं, ऐसी स्थिति में भी आप इस मेडिसिन को उपयोग कर सकते हैं। अस्थमा जब भी मरीज को होता है ये धीरे धीरे होता है, और आपने कई मरीज ऐसे देखे होंगे जिनको डस्ट में जाने से, परागकणों के आसपास जाने से, संपर्क में आने से मरीज को अस्थमा की शिकायत, दौरा आना स्टार्ट हो जाता है, उसकी सांस फूलने लगती है और मरीज को छींके आना, नाक से पानी आना, आंखें लाल होने जैसे लक्षण मरीज को देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों ये justicia adhatoda कैसे आपको उपयोग करना चाहिए और ये आपको मिलेगा कहाँ? justicia adhatoda आपको होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर मिलेगा और इसे उपयोग करने का तरीका बहुत अलग है। अगर आपको एक्यूट समस्या है, यानी कि अभी हाल फिलहाल में 10-15 दिन से आपको ऐसे लक्षण हैं जिसके लिए आप सेट्रिजिन खा रहे हैं या आपको एलर्जी संबंधित जैसे लक्षण हैं तो justicia adhatoda आपको 30 पोटेंसी में चार बूंद सुबह चार बूंद शाम को लेना चाहिए। और ऐसे मरीज जिनको समस्या लंबे समय से है, यानी कि क्रॉनिक कंडीशन है, जिनको बहुत दिन गुजर चुके हैं, छः महीने हो गए, दो साल हो गए, पाँच साल से वो परेशान है, ऐसी स्थिति में मरीज को वन एम पोटेंसी लेना चाहिए और one M justicia adhatoda medicine पंद्रह दिन में चार बूंद लेना चाहिए। ये पंद्रह दिन में चार बूंद आपको कम से कम दस बारह डोज लेना चाहिए। जैसे ही आप दस बारह डोज लेंगे तो आपको आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ये धीरे धीरे काम करेगी और धीरे धीरे आपके लंग्स के अंदर जो बलगम जमा हुआ है, जो आपको एलर्जी से संबंधित समस्याएं हैं, आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, आपको बहुत ज़्यादा सूखी खांसी होती है, आप आपके नाक से पानी आता है, आंखों से पानी आता है, ऐसी सभी समस्याओं में justicia adhatoda बहुत ही ज़्यादा उपयोगी मेडिसिन है। इसके साथ में दोस्तों आपको दूसरी मेडिसिन उपयोग करनी है silicea six X potency. Silicea six X potency बहुत उपयोगी होता है। साइलेसिया सिक्स एक्स पोटेंसी की छः टैबलेट आपको सुबह, छः टैबलेट आपको शाम को लेनी चाहिए। बहुत जल्दी आप देखेंगे आपके लंग्स के अंदर जो जमा हुआ बलगम है उसे भी आप बाहर निकाल पाएंगे और आपको बलगम बनना धीरे-धीरे कम हो जाएगा। दोस्तों पिछली वीडियो में हमने समझा था आपकी हड्डियों में दर्द होना, आपके जॉइंट्स पेन में दर्द होना, खून की कमी होना, शरीर में थकान रहना, शरीर में बहुत ज़्यादा वीकनेस रहना और बहुत ज़्यादा आप बहुत परेशान हो चुके हैं, लेथर्जी हैं, शरीर में खून नहीं बढ़ रहा है, इससे संबंधित सभी बीमारियों का इलाज हमने पिछले वीडियो में देख समझा था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आपको आई बटन में मिल जाएगा या प्ले लिस्ट पर आप उसे चेक कर सकते हैं। मुझे आशा है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इस वीडियो से आप अपनी समस्याओं को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। कई लोग इस वीडियो का इंतज़ार कर रहे हैं, कई हज़ारों लोगों को समस्याएं हैं और इस वीडियो की मदद से वो ठीक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप पेड कंसल्टेशन हमसे करना चाहते हैं तो हम WhatsApp नंबर पर एसएमएस भेज सकते हैं और आसानी से आप पेड कंसल्टेशन कर सकते हैं और हमसे संपर्क कर सकते हैं। मुझे आशा है इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर करेंगे। मैं फिर मिलता हूं इसी तरह की नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद।